नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Tally की नई क्लास में। Tally में नई कंपनी कैसे बनाते हैं और बनाई हुई कंपनी में अगर कोई गलती है तो उसे कैसे सही करते हैं और बनाई हुई कंपनी को कैसे देखते हैं, इन सभी के बारे में हमने पिछली वीडियो में सीखा है। Tally की ये क्लास नंबर फाइव है और इस वीडियो के अंदर हम लोग Tally में कंपनी को डिलीट करना सीखेंगे और साथ ही कंपनी को बंद करना सीखेंगे। इसके अलावा Gateway of Tally में जितने ऑप्शन हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप जरूर करिएगा। तो सबसे पहले Tally को ओपन करते हैं। अगर आपके डेस्कटॉप पे Tally का आइकन है तो आप इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर लिखना है Tally. जैसे ही आप जो है Tally लिखोगे तो ये Tally आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करके इसको जो है चालू कर सकते हैं। Tally ओपन होने के बाद मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर आपको वर्क इन एजुकेशन मोड वाले पर आना है। इसके बाद इंटर बटन दबाना है। इसके बाद आपको Tally की मेन विंडो इस तरीके से दिखाई देती है, जहाँ पर आपको Gateway of Tally में ढेर सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर जो भी आपने कंपनी ओपन की है उस कंपनी का नाम दिखाई देता है और अगर आपने इस कंपनी में कोई भी एंट्री की है तो वो वाउचर एंट्री आपको यहाँ पर दिखाई देती है। फिलहाल हमने अभी जो है इस कंपनी में कोई भी वाउचर की एंट्री नहीं की है, इसलिए यहाँ पर नो वाउचर एंट्री दिखा रहा है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Gateway of Tally में ये जो सारे ऑप्शन है इनके बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले Gateway of Tally में मास्टर का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर आपको अकाउंट इन्फो का एक ऑप्शन मिलता है, दूसरा है इन्वेंट्री इन्फो का। जितने भी व्यक्तियों के हमें खाते बनाने हैं या फिर जितने भी बैंक के नाम से हमको खाते बनाने हैं वो सारे के सारे हम लोग अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाकर के लेजर के अंतर्गत जो है खाते बनाते हैं। साथ में अगला ऑप्शन है इन्वेंट्री इन्फॉर्मेशन का। तो जितने भी हमारे पास स्टॉक है, यानी जिस भी माल की हम खरीदारी और उसको जो है बेचते हैं, उन सभी का स्टॉक बनाने के लिए हमको इन्वेंट्री इन्फॉर्मेशन में जा करके स्टॉक तैयार करना होता है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास जो है एक जनरल स्टोर है जहां पर आप कॉपी पेन वगैरह बेचते हो, तो सबसे पहले आपको जो है कॉपी और पेन का जो है इन्वेंट्री तैयार करना होगा, यानी कि आप कौन कौन सा सामान बेचते हो वो इन्वेंट्री आप तैयार कर दोगे तो उसके बाद आ, आसानी होती है सेल करने में और परचेज करने में भी। अगला ऑप्शन है ट्रांजेक्शन का। तो जो भी ट्रांजेक्शन हम लोग करते हैं, जैसे हमको पेमेंट करना हो, जैसे रिसिप्ट करना हो, परचेज करना हो, सेल करना हो, कॉन्ट्रा करना हो, जनरल एंट्रीज करना हो, तो जो भी हमको ट्रांजेक्शन करने हैं वो हम लोग जो है अकाउंटिंग वाउचर में जा करके करते हैं। और अगर हमको इन्वेंट्री ट्रांजेक्शन करने हैं तो हम लोग इन्वेंट्री वाउचर में जा करके इन्वेंट्री ट्रांजेक्शन करते हैं, जो कि हम लोग आगे सीखेंगे। अगला ऑप्शन है यूटिलिटीज़ का, जिसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। फिलहाल ये उतने काम के नहीं हैं, लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि जितने भी डेटा को अगर आपको इंपोर्ट कराना हो तो ये ऑप्शन काम आते हैं, लेकिन अभी के टाइम में ये हमारे बिल्कुल भी काम के नहीं हैं।
अगला ऑप्शन है रिपोर्ट्स का। तो जो भी आप Tally के अंदर काम करोगे, जो भी अपनी कंपनी के अंदर सेल करोगे, परचेज करोगे, पेमेंट करोगे या फिर रिसिप्ट करोगे, उन सभी की अगर आपको बैलेंस शीट देखनी है तो आप यहाँ पर रिपोर्ट्स वाले सेक्शन में बैलेंस शीट देख सकते हो। कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो। स्टॉक की समरी देख सकते हो कि आपके पास अभी माल कितना बचा हुआ है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो और एक रेशियो का एनालिसिस कर सकते हो। अगला ऑप्शन है डिस्प्ले का। इसके अंदर भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जो कि हम लोग आगे बात करेंगे, यानी किसी भी चीज़ को आप देखने के लिए यहाँ पर भी आ सकते हो। और अगला ऑप्शन है क्वाइट का। अगर आप Tally से बाहर जाना चाहते हो तो आपको क्वाइट पर क्लिक करना होगा या फिर इसका शॉर्टकट है क्यू। अब बात करते हैं कि जो भी आपने कंपनी को खोला है, जैसे कि ये देखिए कृष्णा जनरल स्टोर नाम की कंपनी को मैंने ओपन किया है जिसके अंदर हम लोग काम करेंगे। लेकिन मान लीजिए इस कंपनी के अंदर आपको काम नहीं करना है, आप इस कंपनी को अभी के टाइम में बंद करना चाहते हो, डिलीट नहीं करना है, हम लोग अभी बंद कर रहे हैं। बंद करने के बाद कंपनी यहाँ नहीं दिखाई देती है, लेकिन वो आपके Tally सॉफ्टवेयर में रहती है, इतना आपको ध्यान देना है। तो किसी भी कंपनी को बंद करने के लिए आपको यहाँ पर शॉर्टकट का सहारा लेना होगा। यहाँ पर आप देखोगे अल्ट के साथ अगर आप F1 press करते हो तो डायरेक्ट आप इस कंपनी को शट कर सकते हो। शट मीन्स होता है बंद करना। और अगर आप चाहो तो यहाँ पर डायरेक्ट कंपनी को बंद न करके यहाँ पर भी जो है कंपनी इन्फॉर्मेशन में जा करके मैनुअली कंपनी को बंद कर सकते हो। जैसे कि ये जो है आप इस पर क्लिक करिए या फिर जो है अल्ट के साथ F3 button को दबाइए तो देखिए कंपनी इन्फॉर्मेशन की विंडो इस तरीके से आ जाएगी। इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा शट कंपनी का। आपको जो है कीबोर्ड का सहारा लेकर के इस ऑप्शन पर आना है। जो एरो बटन होते हैं कीबोर्ड में उसका सहारा लेकर के आप इस ऑप्शन पे आइए। इसके बाद आने के बाद जो है आपको इंटर बटन दबाना है तो ये कंपनी जो है शट हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए कि इसकी शॉर्टकट एक और निकल के आ रही है जो कि है एच। यहाँ पर देखोगे शट कंपनी में एच जो है वो हाईलाइट भी है और उस ऑप्शन पर आने के बाद एच जो है रेड कलर का हो गया है। अभी मैं ऊपर चलता हूँ तो देखिए ये जो है एच जो है बोल्ड है, लेकिन इस ऑप्शन पे आने के बाद जो है एच हाईलाइट हो जा रहा है रेड कलर से। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कीबोर्ड से सिर्फ और सिर्फ एच बटन को भी दबा देते हो तो भी कंपनी शट डाउन हो जाती है, ये आपको ध्यान देना है। तो हम जो है यहाँ पर इंटर बटन दबाएंगे तो हमारी जो है कंपनी को सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा कि कौन सी कंपनी को आप जो है शट डाउन करना चाहते हो। तो हमको ये कंपनी यहाँ पर दिख रही है, हम इसी कंपनी को जो है इंटर कर देंगे तो वो कंपनी जो है शट डाउन हो जाएगी। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी कंपनी ये जो है ओपन नहीं है, वो कंपनी हमने डिलीट नहीं की है, सिर्फ और सिर्फ कंपनी को हमने शट किया है यानी बंद किया है। अगर आप दोबारा से उस कंपनी को ओपन करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको कंपनी इंफॉर्मेशन में सिलेक्ट कंपनी का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको जो है इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन अगर आप दूसरी कंपनी बनाना चाहते हो तो क्रिएट कंपनी पर क्लिक करके आप दूसरी भी कंपनी बना सकते हो। यहाँ पर फिलहाल हम लोग उसी कंपनी को ओपन करेंगे तो हम लोग सिलेक्ट कंपनी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा। इसके बाद यहाँ इसके बाद जितनी भी आपने कंपनी बनाई होगी उसकी लिस्ट इस तरीके से दिखाई देगी। तो हमने अभी एक ही कंपनी बनाई है तो हम इसको जो है सेलेक्ट करेंगे, इंटर बटन दबाएंगे, वो सेलेक्ट हो जाएगी और ओपन भी हो जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो कंपनी को सेट करना और कंपनी को ओपन करना दोनों हमने सीख लिया है। अब बात करते हैं कि इस कंपनी की मान लीजिए आपको ज़रूरत ही नहीं है और आप इस कंपनी को डिलीट करना चाहते हो एक नई कंपनी बनाना चाहते हो, या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम लोग दो से तीन कंपनी बना लेते हैं और उसमें से कुछ कंपनी को डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, कंपनी को डिलीट करने के लिए आपको दोबारा से जो है कंपनी इन्फॉर्मेशन पे ही आना है, जो कि अल्ट के साथ F3 button है। आप चाहो तो इस पर डायरेक्ट माउस से भी क्लिक कर सकते हो। तो हम जो है कीबोर्ड से अल्ट के साथ F3 button को दबाएंगे तो कंपनी इन्फॉर्मेशन की विंडो आ जाएगी। इसके अंदर हमको जो है अल्टर वाले ऑप्शन पर आना है, जिसकी शॉर्टकट है ए। अगर आप कीबोर्ड से सिर्फ ए प्रेस करते हो तो आप अल्टर पे आ जाओगे। फिलहाल जो है कीबोर्ड में जो एरो बटन है उनकी मदद से भी आप इस यहाँ पर आ सकते हो। यहाँ पर आने के बाद जो है आपको एंटर बटन दबाना है। इसके बाद यहाँ से आपकी कंपनी की लिस्ट खुल जाएगी कि आप किस कंपनी को अल्टर करना चाहते हो। अगर ढेर सारी कंपनी आपने बनाई है तो सारी कंपनी यहाँ पर दिखाई देगी। अब आपको जो है उस कंपनी को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप अल्टर करना चाहते हो। तो मेरे पास एक ही कंपनी है तो मैं इसी को अल्टर करूंगा। तो मैं जो है इसको एंटर बटन दबा दूंगा तो कंपनी हमारे सामने खुल करके आ चुकी है। और इसमें आप कुछ चेंज वगैरह भी करना चाहो तो कर सकते हो, जो कि मैंने पिछली वीडियो में अल्टर के बारे में बताया था। लेकिन हमें इस कंपनी को जो है डिलीट करना है, तो इस कंपनी को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ तक आ जाना है जहाँ तक हम लोग आए हैं। यहाँ पर आने के बाद अब आपको कीबोर्ड से एक शॉर्टकट दबाना है, जो कि है अल्ट के साथ डी, डी फॉर डॉग वाला डी आपको दबाना है। अल्ट बटन को दबा के डी बटन को दबाइए। इसके बाद देखिए ये डिलीट करने का यहाँ पर जो है इस तरीके से मैसेज आ जाएगा। अगर आप कीबोर्ड से वाई प्रेस कर देते हो या फिर इंटर प्रेस कर देते हो तो ये Company Delete हो जाती है। लेकिन अगर आप जो है कीबोर्ड से सिर्फ और सिर्फ एस्केप की बटन दबा देते हो, एस्केप की बटन, तो ये Company Delete नहीं होगी। और अगर आप एन बटन भी दबा दोगे तो भी ये Company Delete नहीं होगी। फिलहाल हम लोग इस कंपनी को डिलीट करने वाले हैं तो हम कीबोर्ड से इंटर बटन दबाएंगे। ये हमसे फिर से एक बार मैसेज करके पूछेगा कि आर you sure, क्या आप सही में इसको डिलीट करना चाहते हैं। तो हम फिर से जो है एक बार इंटर बटन दबा देंगे तो हमारी कंपनी जो है अब वो डिलीट हो चुकी है परमानेंटली। अब यहाँ पर आपको कंपनी नहीं मिलेगी। चाहे तो आप सिलेक्ट पर क्लिक करके देख सकते हो, यहाँ पर कोई भी कंपनी नहीं रहेगी। देखिए यहाँ पर जो है नो कंपनीज दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप जो है Company Delete कर सकते हो, कंपनी को शट डाउन कर सकते हो। और मैंने आप सभी को Gateway of Tally के बारे में तो बता ही दिया है। Tally से आपको पूरा बाहर आने के लिए एस्केप की बटन को दबाना है और एक बार इंटर बटन दबाना है, तो आप Tally से पूरे तरीके से बाहर आ जाओगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली जानकारी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिए। आप लोग लाइक नहीं करते हो, बताइए लाइक करने से आपका कुछ होता नहीं है, बस एक छोटा सा लाइक का बटन होता है उसको ही तो दबाना होता है, आप लोग उसमें भी कंजूसी कर देते हो। तो लाइक आप ज़रूर करिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।